हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं मौलाना मजहरूल हक अरबी व फ़ारसी विश्वविद्यालय पटना से, जिन्होंने जो कोर्स करके रखा है वो अपना सर्टिफिकेट जो है ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं। तो इस इसी के बारे में मैं इस वीडियो में सारा प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहें और जो दोस्त नए आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो है नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो बिना लेट किए हुए मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहें आप। तो सबसे पहले जो है आपको मौलाना मजहरूल हक यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल साइट पे चले जाना है। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ वीडियो को। तो इस तरह से आपको जो है ऑफिशियल साइट पे आना है। आप देख सकते हैं यहाँ मैंने यूनिवर्सिटी का साइट जो डाला है, डालने के बाद जो है अब यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद जो है साइट पे आने के बाद जो है इस तरह का जो है इंटरफेस जो है ओपन हो जाएगा। इस तरह का इंटरफेस ओपन होने के बाद जो है नीचे को स्क्रॉल कीजिएगा। स्क्रॉल करने के बाद जो है लेफ्ट साइड में एक ऑप्शन आएगा आपका। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ऑनलाइन सर्टिफिकेट एप्लीकेशन, आपको जो है सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इंटरफेस ओपन होने के बाद जो है यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा आपका। आपका यहाँ पे देख सकते हैं दिया हुआ है इशू ऑफ सर्टिफिकेट, यानी सर्टिफिकेट फ़ी, यानी जो कौन कौन सा सर्टिफिकेट इशू वहाँ से हो सकता है और कितना फ़ी लगेगा आपका। पहला दिया हुआ है आपका डिग्री सर्टिफिकेट ऑल फैकल्टी, यानी जितने भी फैकल्टी वहाँ से चल रही है वो उसके उसका जो है आपको डिग्री सर्टिफिकेट वहाँ से मिल जाएगा, जिसका फ़ी जो है पाँच सौ पचास रुपया है। उसके बाद दूसरा नंबर पे है प्रोविजनल सर्टिफिकेट, इसका जो है दो सौ पचास रुपया फ़ी है। फिर है तीसरा नंबर पे माइग्रेशन सर्टिफिकेट, इसका जो है एक सौ पचास रुपया है। फिर चौथे नंबर पे है यू एल एस सी या टी सी, एक सौ पचास रुपये इसका फ़ी लगेगा आपका। उससे पाँचवें नंबर पे है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जो पचास रुपये इसका फ़ी लगेगा आप दोस्तों। तो इस तरह का जो है सारा जो है आपको सर्टिफिकेट जो है ऑनलाइन करने से आपको घर बैठे जो है आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अगर किसी तरह का जो है आपको ऑनलाइन किए हैं और उसके बाद जो है आपको सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा है तो इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप जो है यहाँ पे एक क्लिक here का जो ऑप्शन आ रहा है इस पर जो आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है इस तरह का इंटरफेस जो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है लिखा हुआ है online request for degree certificate या प्रोविजनल सर्टिफिकेट या मार्कशीट या migration certificate from university of Bihar. इस तरह का जो है इंटरफेस ओपन होने के बाद जो है आप नीचे को स्क्रॉल कीजिएगा और सिंपली जो है यहाँ पे जो है बहुत सारा जो ऑप्शन आएगा आपको दोस्तों, देख सकते हैं बहुत सारा जो है ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे सारा का डाटा जो है आपको डालना पड़ेगा यहाँ पे। तो चलिए मैं एक एक करके जो है सारे डाटा को जो फिल कर देता हूँ।
तो पहला ऑप्शन यहाँ पे दिए, दे दिया है रजिस्ट्रेशन नंबर। तो चलिए मैं रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे जो है दोस्तों मैंने पहले जो है इस पे जो है रजिस्ट्रेशन नंबर अपना जो है फिल किया था, तो ऑप्शन में मेरा आ गया था यहाँ पे ऊपर में, तो मैंने इसको क्लिक कर लिया। उसके बाद जो है नीचे को स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद जो है आप जो है यहाँ पे रोल नंबर आपको अपना डालना पड़ेगा। तो देखिए जो यहाँ पे मेरा रोल नंबर जो शो कर रहा है, मैं रोल नंबर डाल दिया हूँ। उसके बाद जो है नीचे को स्क्रॉल कीजिएगा। स्क्रॉल कर, करने के बाद जो है नाम जो फिल कर दिया हूँ, नाम फिल टाइप कर फिल करने के बाद जो है उसके बाद जो है आपका नाम जो है हिंदी में टाइप करना है यहाँ पे। तो देखिए मैं पहले से जो है टाइप करके रखा हुआ था, आपको जो है हिंदी में भी नाम जो है टाइप कर देना है। उसके बाद नीचे को आइएगा, उसके बाद जेंडर आपका सेलेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद जो है मैं सेलेक्ट कर जेंडर, उसके बाद जो है नीचे आइएगा। उसके बाद देखिए ईमेल आईडी भी आपको डालना पड़ेगा, उसके बाद मोबाइल नंबर भी डालना है आपको। उसके बाद जो यहाँ पे दिख रहा है रिक्वेस्ट फॉर यानी डिग्री सर्टिफिकेट यहाँ पे शो कर रहा है, लेकिन इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद जो है इस तरह का जो है आपको ऑप्शन दिखाई देगा। पहला दिया हुआ है डिग्री सर्टिफिकेट, दूसरा दिया हुआ है प्रोविजनल सर्टिफिकेट, फिर माइग्रेशन सर्टिफिकेट, फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट। आपको जो भी अप्लाई करना है वो यहाँ पे सारा जो है दिखाई दे देगा। तो अभी फ़िलहाल मैं जो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट को अप्लाई करने वाला हूँ, इस पर टिक कर देता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे दिखाई देगा कौन सा कोर्स किया है आपने वहाँ से, यानी जिस कोर्स जो कोर्स किया है उसी का जो है करेक्टर करेक्टर सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। तो यहाँ देख सकते हैं नीचे जो आप, आपका जो है ऑप्शन दिखाई दे रहा है, Alim Fazil BSc honours math, BA honours history, BEd या बीसीए या एमबीए, यानी इस तरह का जो है आपका जो है जो डिग्री वहाँ चल रही है उस डिग्री का जो है आपको करेक्टर सर्टिफिकेट जो है मिल जाएगा वहाँ से। तो मैंने फ़िलहाल जो है यहाँ पे फाजिल किया है वहाँ से, तो फाजिल का जो है कोर्स मैं अप्लाई कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया, मैं क्लिक कर देता हूँ उस पर। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा। नीचे स्क्रॉल करने के बाद जो है कॉलेज आएगा आपका। कॉलेज मैंने पहले भी टाइप किया था जो जहाँ से मैंने फाजिल किया है वहाँ का, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद जो है सेशन आपका क्या था, मेरा दो हज़ार बारह चौदह था, मैं दो हज़ार बारह चौदह टाइप कर दिया यहाँ पे। उसके बाद जो है ईयर ऑफ पासिंग, मेरा ईयर ऑफ पासिंग जो है दो हज़ार चौदह था। उसके बाद जो है डेट ऑफ रिसीव डिग्री, यानी आप जो है कब जो है डिग्री को रिसीव करना चाहते हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। पहले जो है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए शो कर रहा है गेट डेट, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है इस तरह का जो है आपको डेट जो है फिल कर लेना है। यहाँ पे देखिए अगस्त दिया हुआ, तेईस अगस्त से लेकर के सारा ऑप्शन जो आ रहा है आपको, तो मैं पहला ही ऑप्शन टिक कर देता हूँ।
तो ये तेईस आठ दो हज़ार बाईस को, यानी जो हमको डेट ये मिल रहा है, इस डेट तक जो है आपको जो है ये करेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। उसके बाद नीचे को स्क्रॉल करेंगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद जो सेल्फ कलेक्ट यानी इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे दिया हुआ है बाई पोस्ट लेना है या सेल्फ लेना है। अगर आप बाई पोस्ट लेते हैं तो बाई पोस्ट भी मिल जाएगा आपको, सेल्फ लेना है तो सेल्फ भी मिल जाएगा आपको। मैं यहाँ फ़िलहाल जो है बाई पोस्ट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जो है एड्रेस, तो दोस्तों आपको जो यहाँ पर एड्रेस फिल कर लेना है, वो भी पिन कोड के साथ जो है आपको एड्रेस फिल करना है। उसके बाद नीचे को स्क्रॉल से पहले आपको जो है जो डाटा आपने फिल किया है उसको जो है पूरा आपको देख लेना है कि आपने जो भी फिल किया वो सही सही किया है या नहीं। तो चलिए हम यहाँ पे अपना जो फिल किए हैं डाटा वो सही है मेरा या नहीं। तो देखिए मैं यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ, तो सारा डाटा लगभग मेरा जो है रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर तो सही है। उसके बाद नाम भी चेक कर लेता हूँ, नाम भी सही है, जेंडर भी सही है, ईमेल आईडी भी देना आपको मस्ट है। अगर ईमेल आईडी नहीं देते हैं तो पेमेंट नहीं लेगा। फिर सारा जो है फिल करना होगा सही सही आपको। तो उसके बाद जो है आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे बढ़ने के बाद जो है चलिए मेरा सारा जो है डिटेल्स सही से भरा हुआ है। उसके बाद जो है मैं यहाँ पे सेव एंड पेमेंट पे जा रहा हूँ। सेव एंड पेमेंट करने के बाद जो है आपको इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे जो है confirm for submission and online payment, यानी आप क्या कंफर्म करना चाहते हैं तो हम मैं कंफर्म कर देता हूँ इसको। चलिए यस कर देता हूँ। यस करने के बाद जो है please try again after some time दे रहा है यहाँ पे, यानी फिर से ट्राई करने के लिए बोल रहा है। यानी फिर से मैं ट्राई कर लेता हूँ एक बार। दोस्तों मैं दो बार किया हूँ, नहीं हो पा रहा है, फिर से एक बार लास्ट टाइम ट्राई करता हूँ।